सो गाइस, आपने अपने आप को दिसंबर attempt के लिए एनरोल करवा लिया है, बट नहीं समझ आ रहा कि पढ़ाई की शुरुआत कैसे करें, किस हिसाब से पढ़े जिससे इस बार तो attempt क्लियर हो ही जाए। तो एक चीज तो मैं आपको बता दूं कि चाहे आप 12 घंटे पढ़ो या 15 घंटे पढ़ो, बट फिर भी फेल होने के चांसेस बहुत ज्यादा है, क्योंकि मैं ऐसे मेरे काफी फ्रेंड्स को जानती हूँ जो मेरे टाइम पे मुझसे कहीं ज्यादा पढ़ते थे, बट फिर भी वो लोग आज तक attempt दे रहे हैं। तो ज्यादा पढ़ना is not the goal. What is the goal? किससे आप अपने exam स्मूथली क्लियर कर सकते हो, वो मैं आपको आज के वीडियो में बताने वाली हूँ। So yes friends, welcome back to my channel, this is Neha Patel and आज हम इन डिटेल देखेंगे December 2024 study routine, जिसमें मैं आपको बताने वाली हूँ सबसे पहले तो डेली रूटीन कि डेली आपको किस हिसाब से पढ़ना है, क्या गोल सेट करना है, आपका डेली दिन कैसा दिखना चाहिए अगर आप क्लियर करना चाहते हो exams, plus long term vision, December तक आपके क्या-क्या डेडलाइंस होने चाहिए, रिवीजन कब तक हो जाना चाहिए, पढ़ाई कब तक हो जानी चाहिए, कितनी बार रिवाइज करना है, कहाँ से करना है, ये सारी चीजें भी बताऊंगी। थर्ड, मैं आपको सब्जेक्ट वाइज बताऊंगी कि कैसे कौन से सब्जेक्ट को प्रायोरिटी देनी है, और लास्ट में मैं आपको एक Bonus Tip भी दूंगी। सो फुल पैक वीडियो होने वाला। So let's start the video. सबसे पहले अगर हम बात करें डेली बेसिस पे, तो आपका डेली दिन कैसा दिखना चाहिए। मुझे नहीं पता कि अभी आपका डेली का दिन कैसा दिखता है, बट एक चीज तो मैं आपको बता दूं, you have to be super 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 productive and goal oriented. आपके दिमाग में बस अभी एक ही चीज चलनी चाहिए, सीएस क्लियर करना है, और वो कैसे होगा। आप में से काफी लोग लेक्चर्स देख रहे होंगे, तो डेली 70% जो दिन होगा वो तो आपका लेक्चर्स देखने में ही चला जाएगा। अगर आप दोनों ग्रुप दे रहे हो तो दिन में 4 लेक्चर्स देखो, एक ग्रुप दे रहे हो तो दिन में 2 लेक्चर्स देखो। ये चीजें प्लीज याद रखो, जितना ग्रुप दे रहे हो उस हिसाब से लेक्चर्स देखना है। आपका दिन में 6 से 8 घंटा तो लेक्चर्स देखने में ही चला जाएगा। प्लस सिर्फ लेक्चर्स देखना ही नहीं है, डेली बेसिस पे लेक्चर्स देखो, उसको रिवाइज भी करो, और रिवाइज कैसे करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगी। बट इस चीज को याद रखना कि डेली आपका दिन ऐसा दिखेगा, 6 से 8 घंटे लेक्चर्स, 1 से 2 घंटा रिवीजन, प्लस 1 घंटा आपको खुद को देना है, जिसमें आप चाहे टेरेस में अकेले बैठने चले जाओ, किसी दोस्त से बात कर लो, जिम ज्वाइन कर लो, या फिर अकेले वॉक पे चले जाओ। But mental health is also very important. Now guys, हम वीडियो में आगे बढ़े उसके पहले मेरे पास एक चीज है आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए। जो भी बच्चे C S E T exam दिए हैं उनके पास अभी फ्री टाइम होगा, या जो भी बच्चे B Com, M Com, C A intermediate, C S executive clear, उनके लिए मेरे पास एक कोर्स है CBA,
Certified Business Accountant course.
So guys, अगर आप चाहते हो कि कुछ और भी सर्टिफिकेशंस आप अपने सीवी में ऐड कर सको, तो there is nothing better than CBA. Guys, this course is provided by Odin School. Now guys, CBA course specially business finances और core processes like procure to pay, order to cash, record to report, compliances और सैप ट्रेनिंग पर ध्यान देता है। एंड गाइस, ये सारी चीजें भी इंडस्ट्री में काफी ट्रेंडिंग है। And the good news is, ये सिर्फ 3 मंथ्स का कोर्स है, कंप्लीटली रिकॉर्डेड और ऑनलाइन मोड पर होने वाला है, तो आप अपने कन्वीनियंट के हिसाब से 3 महीने में इस कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लस इतना ही नहीं, यहाँ पे एक डेडिकेटेड जॉब पोर्टल है जिसके थ्रू आपको हाई पेइंग जॉब्स मिल सकती है फाइनेंस और अकाउंट्स में। ये बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी है क्योंकि यहाँ पे 100 प्लस प्रैक्टिस टेस्ट होते हैं, 15 plus real life case studies बताई जाती है एंड what not. सो अगर आप इंटरेस्टेड है इस कोर्स के बारे में और जानने के लिए या फिर इस कोर्स में एनरोल करने के लिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन पर है, जाके इंक्वायर करो एंड इस कोर्स में जल्दी से जल्दी अपने आप को एनरोल करवा लो। Coming back to our video, मैंने आपको ये तो बता दिया कि आपका डेली दिन कैसा दिखना चाहिए। Now coming to deadlines guys, 15 October तक आपका portion कंप्लीट हो जाना चाहिए अगर आप दिसंबर में दोनों ग्रुप देने की सोच रहे हो। अगर एक ही ग्रुप देने की सोच रहे हो तो 15 नवंबर तक आपका portion कंप्लीट हो जाना चाहिए। Now guys, मुझे चाहिए कि ये आप अपने बुक में सबसे पहले पेज पे लिखोगे 15 नवंबर या 15 अक्टूबर तक portion कंप्लीट करना है, 100% पेपर अटेम्प्ट करना है और रिवाइज रिवाइज रिवाइज। ये तीन चीज मुझे चाहिए कि आप अपने बुक के सबसे पहले पेज पर लिखो ताकि ये चीज आपको हमेशा याद रहे। Portion कंप्लीशन ही आपका अभी मेन गोल होना चाहिए। ये तो मैंने बात कर ली डेडलाइन की। अब इस डेडलाइन को अकम्प्लिश कैसे कर सकते हैं? ऑब्वियसली लेक्चर्स बहुत कंसंट्रेशन के साथ देखना है, और अगर आपको लेक्चर्स देखने में थोड़ी सी भी दिक्कत आती है, आपका फोकस अगर हिल जाता है, डिस्ट्रैक्शन होता है, तो मैंने एक वीडियो इस पे बनाई हुई है, यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हो, जिसमें मैंने इन डेप्थ बताया है कि ऑनलाइन लेक्चर्स को कैसे देखा जाता है। एक और बात गाइस, मंडे टू फ्राइडे आप लेक्चर्स देखने पे ध्यान दो, सैटरडेज और संडेज को आप पास्ट पेपर सॉल्व करोगे और राइटिंग प्रैक्टिस भी करोगे। So guys, this is the mantra. Lectures देखना है, रिवाइज करना है, पेपर सॉल्व करने हैं, राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। इसी के साथ आप अपने दिसंबर exams को बहुत इजीली क्लियर कर सकते हो। और मैंने चैनलाइज करके आपको बताया है, Monday to Friday portion completion पे ध्यान दो, लेक्चर्स जोरों शोरों से देखो, सैटरडेज और संडेज को पास्ट पेपर सॉल्व करो, चाहे ऑनलाइन देख लो आईसीएसआई गाइडलाइन आंसर्स या स्कैनर्स के थ्रू करो। Portion कंप्लीट हुआ हो ना हुआ हो कोई फर्क नहीं पड़ता, but past paper solving start करनी है, प्लस राइटिंग प्रैक्टिस भी करनी है। लास्ट में जाते जाते मैं आपको एक Bonus Tip देना चाहती हूँ कि बच्चों को JIGL, company law, accounts, tax या फिर सेबी ये बहुत डिफिकल्ट लगता है। काफी सारे बच्चों को इसमें नहीं समझ आता कैसे पढ़े क्या पढ़े। तो अगर आपका भी कोई एक ऐसा सब्जेक्ट हो जो आपको डिफिकल्ट लगता है तो प्लीज उसको स्किप गलती से भी मत करना। एक टिप दे देती हूँ, इजी चैप्टर से शुरू करो, वो सब्जेक्ट जो इजी चैप्टर है उससे शुरू करो। और अगर तो भी आपको नहीं समझ आ रहा तो प्लीज एटलीस्ट स्कैनर्स तो सॉल्व कर लो वो सब्जेक्ट के। ऐसा गलती से भी मत करना कि आप कुछ स्किप करके चले जाओ, आपको सब कुछ करना है।
अब ये डिपेंड करता है या तो लेक्चर देख के वो निपटाओ, या तो स्कैनर सॉल्व करके वो निपटाओ, या तो खुद से मॉड्यूल रीड करके वो निपटाओ, या तो राइटिंग प्रैक्टिस करके निपटाओ। बट हर चीज पे आपको नजर डालनी है, बर्ड आई व्यू लेना है, तब भी जाके आप एग्जाम में अटेम्प्ट कर पाओगे। एंड हमें सिर्फ अटेम्प्ट नहीं, हंड्रेड परसेंट अटेम्प्ट करना है। सो, अगर मैं समराइज कर दूं इस वीडियो को आपके इजी रेफरेंस के लिए, तो फर्स्ट एंड फोरमोस्ट गोल आपका क्या होगा? Portion completion. डेली बेसिस पे आपको अपने आप को टारगेट देना है फिफ्टीन अक्टूबर, फिफ्टीन नवंबर तक मुझे portion कंप्लीट करना है, उस हिसाब से लेक्चर्स देखो। प्लस अभी portion कंप्लीशन के साथ ही साथ रिवाइज भी करोगे। और रिवीजन कैसे करोगे तो मैंने उस पर भी बहुत सारे वीडियोस बनाए हुए हैं। आप one is to one is to one का रिवीजन स्ट्रैटेजी फॉलो कर सकते हो, आप ऐसे माइंड मैप्स बना सकते हो, इंडेक्स मैपिंग बना सकते हो, जो आपको ठीक लगे उस तरीके से अपने नोट्स प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दो ताकि आप एंड डे पे अच्छे से उसको रिवाइज कर सको। एंड पास्ट पेपर्स और राइटिंग प्रैक्टिस सैटरडेज और संडेज को रखो। जब अक्टूबर के बाद या नवंबर के बाद का टाइम आएगा, उस टाइम पर आपको पास्ट पेपर्स और राइटिंग प्रैक्टिस को ज्यादा प्रायोरिटी देनी है और उस टाइम पे कैसे पढ़ना है उस पर भी मैं वीडियो उस टाइम पर बना दूंगी गाइस, उसकी टेंशन आप मत लो। बट अभी कृपया करके अपने लेक्चर्स और रिविजन पे ध्यान दो। बाकी हम मिलते रहेंगे दूसरे वीडियो में guys. Bye bye, best of luck.